नमस्ते, मैं बात करने वाला हूँ battery four V S T के बारे में, जो कि काफ़ी बेहतरीन V S T है बीट बनाने के लिए, ridam banane ke liye और काफ़ी आसान भी है। तो आप देख सकते हैं battery four का कुछ इस तरह से इंटरफेस है। इसमें हर तरह के आपको साउंड मिल जाएंगे, चाहे मैं किक की बात करूं, स्नेयर की बात करूं या डिफरेंट टाइप के लुक भी मिल जाते हैं आपको। जैसे कि मैं सैम्पल पे जाता हूं तो आप देख सकते हैं kick, hi hat open, hi hat close, shaker, percussion सब कुछ है और यहाँ पे आ, उस साउंड को आप सुन सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे किक पे क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो बहुत सारे किक हैं, जो आपको किक पसंद आए वो beat making में यूज कर सकते हैं, आप सुन सकते हैं। शेकर पे क्लिक करूँगा सो ये शेकर की आप साउंड सुन सकते हैं और यहाँ पे स्पीकर ऑन होना चाहिए तभी यहाँ पे प्रेस करेंगे तो आपको साउंड सुनाई देगा। ठीक है, परक्यूशन आपको चाहिए, सब कुछ मिल जाएंगे आपको। ठीक है, आ, यहाँ पे बैंगो, क्लैब सब कुछ है। अगर मैं किट पे क्लिक करूँ और ड्रम पे, सो यहाँ पे बहुत तरह के आपको एक ऑलरेडी किट मिल जाएंगे, राइट। जैसे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसको ड्रैग कर दिया मैंने उठा के, तो एक प्रीसेट ही मिल जाता है हमें बीट बनाने के लिए। जैसे किक है, स्नेयर है, क्लैप्स हैं, सब कुछ इसमें आपको मिल जाता है। अगर ये आपको पसंद है तो आप इसको रख सकते हैं अपने बीट बनाने के लिए। कोई भी ड्रैग करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे, अलग अलग साउंड आपके आ जाएंगे हैट्स वगैरह के। ठीक है, तो ये काफ़ी बेहतरीन V S T है बीट के लिए। और यहाँ पे बहुत सारे आपको यहाँ पे सेटिंग्स भी दिए हुए हैं, अगर आप थोड़ी बहुत मिक्सिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कर सकते हैं अपने साउंड्स का। सो, इसमें लगभग सारे साउंड्स मिल जाते हैं जहाँ पे हम बीट बना सकते हैं बहुत आसानी से। चलिए मैं एक छोटा सा बीट बनाता हूँ ताकि आपको थोड़ी बहुत आइडिया लग जाए कि कैसे इसे हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसमें से कोई एक प्रीसेट ले लेता हूँ, ड्रम में जाके इसका किट मैं इसको ले लेता हूँ। ठीक है, इसमें सब कुछ दिया हुआ है, आप सब कुछ सुन सकते हैं। और इसमें आपको एक चीज़ और भी है कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरा की रेंज भी दिखाएगा कि ये कहाँ पे है, मेरा की जो असाइन किया हुआ है किस की रेंज में है। तो ये सी वन में है, मतलब अपने मैं मिडी से अगर सी वन प्रेस करूँ तो ये खुद ही प्ले होगा। ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ देखिए सी शार्प वन से हो गया। मतलब वन टू क्या है, ये ऑक्टेव है, वन ऑक्टेव टू ऑक्टेव, ये चीज़ें हैं। किसी और ट्यूटोरियल में मैं इसको विस्तार से बताऊंगा इसके बारे में। फ़िलहाल में मैं थोड़ी बहुत आपको नॉलेज दे देता हूँ। सो, मैं क्या करता हूँ कि चलिए एक बीट बना के दिखाता हूँ, बहुत छोटा सा बीट बना के दिखाता हूँ मैं। और यहाँ पे मैं रिकॉर्ड करता हूँ इसको। पहले ये जो किक है ना, किक मैं रिकॉर्ड करता हूँ। सो, मैंने इसको रिकॉर्ड कर लिया और मैं सिर्फ एक बार में ही बनाऊँगा, राइट। सो चलिए मैंने इसको किक को यहाँ पे रख दिया, ऐसे कर दिया मैंने। चलिए किक मेरा हो गया जो इस तरह से प्ले हो रहा है, ठीक है। इसको चलिए हटा देता हूँ। ओके, अब किक के बाद मैं क्या लगा सकता हूँ? देखिए जब मैं कीबोर्ड से प्ले कर रहा था तो सी वन ए प्ले हो रहा था। ये कौन सा साउंड है? टॉम साउंड है, मतलब ये वाला लग रहा है मुझे। तो मुझे लग रहा है एक बार इसको, इस साउंड को मैं रखूंगा। ये है एफ थ्री पे, एफ शार्प मतलब थ्री का मतलब ये मेरा हो जाएगा यहाँ पे। मैं चाहूँ तो चलिए मैं क्या करता हूँ कि मैं आ, पियानो रोल से ही बना के दिखा देता हूँ आपको। चलिए यहाँ पे है, तो अभी क्या बज रहा है, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, यहाँ पे रखता हूँ और यहाँ पे, और एक जो टॉम का साउंड था, मैं क्या करता हूँ कि ये जो है एफ वन से है, इसके बाद में रखता हूँ। देखिए क्या होता है, ये किस की पे है, मैं थोड़ा सा नीचे जाता हूँ, ये वाला है, तो कहाँ पे ये लगना चाहिए प्ले, यहाँ पे लगा के देखता हूँ मैं। ये वन पे था, ये यहाँ पे आएगा। मैं इसको ऑन रखता हूँ। चलिए मैं देखता हूँ एक बार, ठीक है। और एक बार ये यहाँ पे रख देता हूँ इसको, सॉरी इसको मैं यहाँ से यहाँ पे रख देता हूँ। अब ये यहाँ पे था तो एक बार और भी इसको भी इसको यहाँ पे लगाना होगा हमें, ये यहाँ पे आएगा।
तो आपने सुना कि कितना मतलब अच्छा लग रहा है साउंड इसको इतना ही कर देने से। और मैं कुछ लगा सकता हूं तो देखता हूं, कुछ शेकर लगा के मैं देखता हूं। यहाँ पे शेकर ये किस पे है, एफ शार्प वन पे। सो चलिए इसको मैं एक बार रिकॉर्ड करता हूँ। मैं मीडी से ही कर देता हूँ, यहाँ से भी कर सकता हूँ। थोड़ा सा इसको क्वांटाइज कर देता हूँ मैं। कोई ये beat making tutorial नहीं है, मैं किसी और वीडियो में मैं बताऊंगा। मैं आपको बता दूं, थोड़ी बहुत आपको मैं आइडियाज़ दे रहा हूं कि how you can do it, ठीक है। सो देखिए ये यहाँ पे होगा और यहाँ पे होगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको कि कहाँ पे लगना चाहिए कहाँ पे नहीं लगना चाहिए। इसके बाद अगर कुछ करना चाहे तो डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको ऐड कर सकता हूँ, इसको ऐड कर सकता हूँ। तो ये किस पे है, जी शार्प टू पे, मतलब ये है। मैं ऐड करता हूँ, देखता हूँ क्या होता है। यहाँ डबल रिकॉर्ड हो गया था, इसको मैं हटा देता हूँ। अब मैं क्वांटाइज कर देता हूँ, अब देखते हैं कैसा लग रहा है, ठीक है। और भी चीज़ें कुछ ऐड करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप ऐड कर सकते हैं। टम्बरिन यूज़ करके देखता हूँ मैं एक बार। तो पहले मैं एक बार इसका जो है स्केल में चेक कर लेता हूँ। तो ये मेरा बी थ्री पे है, मतलब बी थ्री मेरा है ये यहाँ पे, मतलब मैं एक बार पियानो रोल में जाता हूँ, देखिए ये बी थ्री ये है मेरा, खुद ही पता चल जाएगा आपको। अब देखिए मैं कुछ इस तरह से यूज़ करता हूँ। सो, मैंने इसको भी यूज़ कर लिया। सो, मेरा ये हो गया। अगर मैं इसमें आ, मतलब थोड़ा सा स्नेयर यूज़ करना चाहता हूँ तो एक बार चलिए ये वाला यूज़ करता हूँ। ये किस पे है मेरा, ई थ्री पे। तो देखिए मेरा ई थ्री ये है मेरा ई थ्री। अब एक बार देखता हूँ कैसा, पहले एक बार चेक। सो मैं कुछ इस तरह से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देखिए।
क्वांटाइज कर देता हूं मैं इसे, अब देखिए। तो इस तरह से हम बैटरी को यूज़ करके बीट क्रिएट कर सकते हैं। सो I hope कि थोड़ी बहुत आपको आइडिया मतलब मिल गया होगा कि किस तरह से हम बैटरी को यूज़ करते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching.